इस एपिसोड में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ काबुली राजमा बिरयानी, वो भी ब्राउन राइस के साथ। और मैं ये रेसिपी अपने एक सब्सक्राइबर के डिमांड पर लेकर आई हूँ और ब्राउन राइस मैं आपको घर पर बनाना बताऊंगी। तो नमस्कार, GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है और साथ में है लच्छा प्याज। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ब्राउन राइस बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कप चावल लिया है और इसे हम हल्के से तेल के साथ धीमी आंच पर चलाते हुए ब्राउन होते तक कुक करेंगे। तो देखिए ये धीरे-धीरे अपना कलर चेंज कर रहा है और फाइनली देखिए ये ब्राउन कलर का हो चुका है। अब मैं यहाँ पर गैस को बंद कर दूँगी। तो चलिए गैस को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं और इसे गैस से उतार दीजिएगा ताकि ये ज़्यादा कुक ना हो। जब ये पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी तब हम यहाँ पर इसे 80% तक कुक कर लेंगे। तो ये ठंडी हो चुकी है, अब हम इसे 80% तक कुक कर लेंगे और आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पर हम सारे वेजिटेबल को भी फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और उसमें ऐड कर दिए हूँ ऑयल। ऑयल को गर्म होने देंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए तब हम इसमें फूल गोभी को फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन तक। और यहाँ पर फूल गोभी थोड़ा सा बॉईल किया हुआ है, तो ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। हम इसे निकाल लेते हैं। फिर साथ में ही हम यहाँ पर आलू को भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने दो पीस आलू ली हैं। इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक ही फ्राई करेंगे। और फिर हम यहाँ पर रिंग ऑनियन को भी फ्राई करेंगे। इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक ही फ्राई करेंगे। यहाँ पर चावल भी अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है, तो इसे हम 80% कुक कर लेते हैं। और फिर हम यहाँ पर मसाले बनाएंगे। तो मसाले के लिए यहाँ पर मैंने प्याज लिया है, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और इसका एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हम यहाँ पर बिरयानी की तैयारी करते हैं। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी पैन गर्म कर चुकी हूँ और उसमें ऑयल भी, और साथ में ही हम यहाँ पर ऐड करेंगे घी। दोनों को मिक्स कर कर अगर आप बिरयानी बनाइएगा ना तो बहुत ही टेस्टी बनता है। फिर हम यहाँ पर जीरा ऐड करेंगे और उसे खुशबू आने तक उसको सौते करेंगे और फिर इसमें हम ऐड कर देंगे पेस्ट को। और पेस्ट को भी हम हल्की धीमी आंच पर पकाते रहेंगे।
फिर हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर प्यूरी को और इसे भी हम एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। ये जल्दी कुक हो जाए तो हम यहाँ पर ही ऐड कर देंगे सॉल्ट और सॉल्ट को यहाँ पर आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर हम इसे एक दो मिनट के लिए और कुक करेंगे और जो पेस्ट का पानी बचा हुआ है उसे हम वेस्ट क्यों करना, उसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर कर इसमें ऐड कर देंगे और इसे कुक करेंगे। इसे हम कवर कर देते हैं ताकि ये जल्दी से तेल छोड़ दे। तो देखिए ये तेल छोड़ चुका है, मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। तो देखिए ये सारे तेल को छोड़ चुका है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो यहाँ पर मैंने हल्दी ली हूँ, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और मैं यहाँ पर क्रश किया हुआ काली मिर्च पाउडर ली हूँ। फिर हम इसे थोड़ी सी पानी के साथ एक दो मिनट के लिए इसे हम कवर कर कर एक दो मिनट के लिए और कुक करेंगे। जब ये कुक हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे सारे फ्राई किए हुए वेजिटेबल्स को। तो यहाँ पर मैंने मटर लिया है बॉईल किया हुआ और राजमा है बॉईल किया हुआ। और साथ में ही हम यहाँ पर ऐड कर देंगे फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स को और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें धनिया के पत्ते ऐड करेंगे और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। चूँकि सारे वेजिटेबल्स कुक किए हुए हैं तो इसमें हम थोड़े से ही पानी ऐड करेंगे और एक उबाल आने तक कुक कर लेंगे। या फिर आप इसे कवर भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर कवर कर लेते हैं तो इसमें उबाल आ चुका है और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे 80% कुक किए हुए चावल्स को और इसे फैला लेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया के पत्ते और ये धनिया पत्ते मेरे गार्डन का है। और मैं यहाँ पर ऐड कर लूँगी थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को।
फिर हम यहाँ पर घी ऐड करेंगे। तो घी ऐड करने के लिए बीच में हम होल करेंगे और इसमें ऐड कर देंगे घी को, ताकि कम घी में भी हम ज़्यादा फ्रेगरेंस ले सकें। और फिर हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे गरम मसाला और इसे कवर कर कर 10 से 15 मिनट के लिए कुक होने देंगे धीमी आंच पे। 15 मिनट हो चुका है, अब मैं कवर हटाती हूँ। तो इसकी खुशबू ना मेरे पूरे घर में फैल चुकी है और मैं आपको चेक करके भी दिखाती हूँ। तो देखिए नाइफ़ में ये सब्ज़ी नहीं लगी, तो हमारी सब्ज़ी भी अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अब मैं इसे एक साइड में रख दूँगी कवर कर कर कुछ देर के लिए और फिर हम इसे सर्व करेंगे। तो इसे हम मिला लिए हैं, अब हम इसे सर्व करते हैं। तो इसे सर्व करने के लिए हम एक बॉल लेंगे और बॉल में इसे निकाल लेंगे और इसे गार्निशिंग करेंगे हरा धनिया और हरी मिर्च के साथ, और साथ में है ये लच्छा प्याज। इसकी रेसिपी आपको देखनी है तो आई बटन पर क्लिक कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फैमिली में, फ्रेंड्स में और रिलेटिव में। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, वो भी मकर संक्रांति स्पेशल। तो जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR.